आज मैं आपसे शेर करने वाले हूं सद्दू की शर्बत रेसिपी, नॉर्मली हम सद्दू का पराठा ही खाते हैं, लेकिन गर्मियों में सद्दू का शर्बत काफी हल्दी होता है, इसके तासी ही ठंडी होती है, इसलिए हमारे डाइजेशन को भी अच्छा रखता है, और ज सद्दू का शर्बत में दो तरीकी से बना के अब दिखाऊंगे आपको, तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इट दे लाइक बटन और वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा, बिना लेट के प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, सद्दू का शर्ब ग्रीन चिली, कॉरियंड ली, सॉल्ट, एसबर टेस्ट और थोड़ा सा लेमन जूस, और इसमें पानी एट करेंगे, और इसे इच्छे से मिक्स कर लेंगे, और हमारा यह सद्दू का शर्बत रेड़ी है, इसे बहुत जादा गाड़ा नहीं बटना है, इसे बहुत जादा बनाते हैं, सद्दू का यह शर्बत रेड़ी है, आप इसे मॉर्निंग में as a breakfast प्रेफर कर सकते हैं, आप मैं दूसरे तरीके से बना के दिखाती हूं आपको, यह especially बच्छों के लिए है, क्योंकि बच्छों को salted और थोड़ा सा spicy पसंद नहीं होता है, तो बच्छों को आप सब्सक्राइब दूद को और अजय कहाँ तर नहीं है अछा डूद को जैके की मॉनिंग जर विख़ों को दोई अब शॵर्वित कर लेकी दा रही है, थोड़ा सा दूद होना आट करें करें यह आप इस से सब्सक्राइब धिले करने हैं जर अनुद से मॉर्णिंग में इस तरह से दूद में मिला के दे और बच्चे इसे बहुत मन से खाते हैं तो आप इस सत्तू की दोनों रेसिपी इसको जरूर ट्राइ करिए और अपना फीडबेक देना ना भूलिए कि अपको मेरी रेसिपी कैसे लगी और अगर अभी तक अपने मेरे चैनल को नहीं किया है तो प्लीज दो सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो गर्मियों में सत्तू का सेवन आप जरूर करें इसे मैंने दो तरीके से बता है जिसे ये बच्चे भी इंजॉय कर सकते ह तो आप इसे जरूर ट्राइ करिए स्टेफिस टे हल्दी थैंक्स वर वचिंग माई वीडियो